जैशी राद है जैनिताई कुछी दिनों में जन्माष्टमी का उत्सव आने वाला है वैश्णमों के इश्ट स्वयम भगवान श्री कृष्ण नर रूप में उस दिन प्रत्वी पर प्रकट हुए है उस दिन हम वरत करें या ना करें इस विशय में जो प्रश्ण पूछा है वरत का अर्थ होता है कोई नियम लेना वरत का एक दूसरा पर्याय भी है उपवास उपवास माने भगवान के पास में वास भगवान के इर्द गिर्द भगवान के आसपास बने रहना जैसे राष्ट्रपती के बाद उप राष्ट्रपती होता है ऐसे वास माने रुकना, रहना, ठेरना भगवान के आसपास रहना मतलब भगवान का गुणगान करना, कीर्टन करना, भजन करना, इसमरण करना, चिंतन करना यही उपवास है उपवास को कुछ खाने कुछ ना खाने से भी जोड़ा जाता है वो भी उसका सही अर्थ है अब भृत करने की इस्तिती ये है कि गौडिय संपरदाय में हर वैशनव के लिए पांच भृतों को करने का आदेश दिया गया है जिसमें जनमास्टमी है राम नौमी है महाप्रभुजी है नडसिंग जयनती है वामन जयनती है एक आद और भी है मुझे इस्मती में नहीं है अवश्य ही जनमास्टमी के दिन वरत करना ही चाहिए अब वरत भी दो तीन प्रकार से होता है एक तो ऐसे होता है कि सुबह से हम निराहार रहें दोपहर में ठाकोर का अभिशेक होता है चाहे वो घर में हम पंचामरत से अभिशेक कराएं अपने श्रीविग्रे का या कहीं मंदिर में हमारी शद्धा हो तो वहां जाएं वहां का अभिशेक हो जाएं अभिशेक के बाद वो अभिशेक का पंचामरत लेके उससे वरत खोलने और उसके बाद सामान्य भोजन, सामान्य प्रशाद जो भी पानाएं पालें। इसमें दूसरा विकल्प ये रहता है कि अभिशेक के बाद हम वरत खोलने और फिर एक आदशी जैसा वरत रखें सुबह पारण करके, सुबह दूसरे दिन फिर वरत खोलने। तीसरा वरत ऐसा भी इसमें किया जाता है कि सुबह से ही हम एक आदशी का वरत रख लें। और रात्री में बारे बजे भी कहीं कहीं अभिशेक होता है तो बारे बजे अभिशेक के समय अभिशेक का जल ले लें और बारे तो बजी गए तो वृत सुबह ही खुलता है। बहुत से लोग ऐसा भी करते हैं कि सुबह से निराहार रहते हैं और रात्री में बारे बजे अभिशेक का पंचामत लेने के बाद फिर अन्न भोजन करके वृत को तोड़ देते हैं। ये तो रही खाने ना खाने की बाद जैसी आपकी परंपरा हो जैसा आपका मन हो जैसी आपकी सुविधा हो वैसा आप कर सकते हैं। भोजन का जो कंट्रोल शास्तर में बताया गया है उसका एक मात्र कारण है कि हमारे अंदर सात्विक भोजन जाए या भोजन ना जाए तो भोजन से उत्वन होने वाले जो राजसिक तामसिक विकार हैं. वो हमारे शरीर में न हो क्योंकि राजसिक तामसिक विकार नहीं होंगे तो हमारा मन इस्थिर रहेगा, चंचल कम होगा, चंचल न होने पर हम भजन में लगें, ठाकुर की सेवा में लगें, ठाकुर के चिंतन में लगें, ठाकुर के ध्यान में लगें, ठाकुर की सेवा में लगे ठाकुर के शंगार में लगे ठाकुर के लिए भड़िया भड़िया पतार्थ बनाएं लेकिन ज्यादा तर आज की जो इस्तिती है वो भोजन पर केंदरित है यह खाएंगे यह नहीं खाएंगे आज हम सवेरे से भूखें हैं तो सवेरे से भूखे लेकिन टीवी पर चार फिल्म देख चुके हैं यह हैं तो भूखे भगवान का कोई इसमयरण नहीं बहुत है ऑस्षी रहने को ही उपासना मान लिया गया है जो की गलत है, भूखा रहना या कुछ खाना या कुछ ना खाना यह उपाय है और उपाय के बाद हमारा उद्दिश यह है भगवत इस्मरती, भगवत इस्मरण, भगवत चिंतन, भगवान के पास वास, तभी हमारा उपवास सफल होगा, इस बात को हमें सदाईव ध्यान करदी आंई टो कुछ चास बात का नाना यहे है मारा सुरूब तर उपाय है, इस पत्राना के भवत नाओश बात को हमारा थावलती, जा लो गवाकत को हमार थावलतीूजती, बात्सा Q1